येस पीपल गुड मॉर्निंग और आफ्टम गुड इडिनिंग टू अल अफ्यू कैसे सब लोग होप सो आप सब लोग बहुत बढ़ी आ रहेंगे मैं बता दू मैं भी बहुत अच्छा हूँ अबी भी आपके बास टाइम है अगर ये लास्ट के 45 डेज है वो आप अपना 100% दे देते हो 40-45 डेज जो भी अपने पास में बचा है उसमें अगर आप अपना 100% दे देते हो तो मैं बता दू कुछ अच्छा हो सकता है और आप पास भी हो सकते है तो बहुत सारे बच्चों यह पूचा कि सर इक बात बताईए डीटी के लिए हमने आपका जो बैच लिया था में नवेंबर 2023 वाला लिया था तो क्या उसमें जितने भी अमेंडमेंट्मेंट्स है वो सब कवर्ड है आंसर यस और अमेंडमेंट्स कवर्ड सर हमारे लिए क्या रिविज्टन लेक्शर बोल रहेंगे सर अब हम इसको कैसे revise करें कैसे sum up करें तो आपको पता रहेगा revision lecture YouTube पे डाल रखे है आपको कहाँ पे जाना है कहाँ पे मिलेंगे revision lecture जो November 2023 में exam दे रहे है हमारे CA intermediate के बच्चे तो उनके लिए आपको क्या गरना है देखो आपको ये channel है CA भवर बोरान वहाँ प 2023 वाला ये वाला जो playlist है इस वाले playlist को आप open करेंगे और इस वाले playlist में आप देखेंगे जितने भी आपके topic है ना वो हर topic का मैंने revision डाल रखा है हर topic का मैं आपका topic 1 से लेके और आपका topic जो last written filing तक का topic है वहाँ तक सब मैंने revision डाल रखा है इस revision को आप सुन सकते है अलग- marathon बना के डाला है और आप अगर marathon देखना चाहते है तो ये देखिए May November 2023 के लिए marathon जो की 7 गंटे 18 मिनट है और 7 गंटे 18 मिनट में आपका पूरा जो है वो direct text वाला 50 mark से वो cover हो जाएगा उसके साथ में अब बच्चों का ये doubt रहेगा कि सर हमने जो class में कराया हुआ हुआ है MTP करना है RTP करना है कौन सा वाला सर क्या हमारा November वाला ही करना है या हमको में वाला भी करना चाहिए राइट आंसर मैं बता दू आपको में वाला भी करना चाहिए जो May 2023 का RTP था revision test paper as well as mock test paper वो आपको May 2023 का भी करना चाहिए सर नवंबर वाला तो हम कर लेंगे में वाला करना answer is yes आपको में 2023 वाला करना है क्योंकि मुझे ऐसा पता चला है कि इस बार exam में question जो आने वाले है वो में 2023 के जो MTP, RTP में था उसमें से कुछ questions आने वाले हैं लेकिन सर उसका क्या वीडियो वगरा मिलेगा क्या तो मैं बताओं May 2023 का जो RTP, MTP है उसका वीडियो आपको इसी playlist में मिल जाएगा आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मैंने आपको दे रखा है करगे ठीक है तो यहां पे आप देखेंगे, तो मैंने आपको यहां पे दे रखा है, कहां पे दे रखा है, देखें, देखें, यह रहा कर गए, ठीक है, यह रहा, DTRTP, May 2023 का वीडियो, तो DTRTP May 2023 का वीडियो है, उसके बाद Mock Test Paper है, वो Mock Test Paper का भी आपको वीडियो मिल जाएगा, और एक ब 30 भी करना है, सर, Super 30 इस बार कुछ चेंज होने वाला है, क्या answer is no, जो आपके में के लिए Super 30 था, वो का वो November के लिए है, since there is no change, तो वो का वो Super 30 है, वो आपको मिलने वाला है, वो का वो Super 30, अब Super 30 के जितने भी question है, उसका मैंने वीडियो भी डाल रखा है, बाबू, आप द 30 में आप देखोगे, तो यहाँ पर यह पहला जो है Super 30 का 3 घंडा 8 मिनिट का वीडियो है, उसके बाद इसका जो पार्ट नमबर 2 और 3 है, वो भी आपको मिल जाएगा, 3 और 4 भी आपको मिल जाएगा, तो टोटल 4 पार्ट है Super 30 के और Super 30 questions से वो मैंने आपको करा रखा है, त तो amendments है कि चलो अपन चेक करते है ICI की website, तो ICI की website पर जाओगे, तो वहाँ पर दे रखा है statutory update for November 2023, अब आप बोलोगे statutory update for November 2023 दे रखा है, बट guys इसमें वो ही वाले amendment दे रखा है, जो already हम class में cover कर चुके है, हम class में हमारी book में यह सब amendment cover कर चुके है, एक तो वो covid का, अगर म आया था, एक और income from other sources में, कि आपको लोगों से donation मिल जाता है, covid के treatment के लिए, या किसी person की death हो जाती है, और उसके employee से उसके family वालों को कितना भी पैसा मिलता है, या बाकी लोगों से उस person के relative को कुछ पैसा मिलता है, 10 lakh रुपेस तक तो उसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है, as well as अगर आप देखोगे, YouTube पे भी आपको इसके related सब चीजे आपको मिल जाएगी, हर चीज मैं आपको करा चुका हूँ, आपको कोई भी tension लेने की जरूरत नहीं है, उसके बाद मैं सर एक बात बताईए, यहाँ पे कोई amendment ऐसा है, जो हमको देखने की जरूरत है, answer is, ए 31st March 2022 तक आप PAN और आधार को लिंक करा दीजिये, नहीं तो वो inoperative हो जाएगा, अब एक बात समझना, 31st March 2022 था, PAN और आधार को लिंक कराने का, लेकिन उसमें यह बोला था, कि आप पे negative consequences 1st April 2023 से लगना चालू होगा, मैं इस एक साल तक आपके उपर कोई negative consequences नहीं आएगा negative consequences will be applicable from 1st April 2023 से आपके उपर negative consequences आने चालू होगे, मैं बता हूँ जो negative consequences जो 1st April 2023 से आने वाला था ना, उसको 3 महीने और पोस्पॉन करके 1st July 2023 से किया है, मिस negative consequences, देखो आपको PAN और आधार को लिंक करता था 31st March 2022 तक, still वो 31st March 2022 ही डेट है, बट आपका जो negative consequences आपके उपर ज 20% से and all, पहले वो date 31st March 2023 हुआ करती थी, उसको 30th June 2023 कर लिया है, मिस negative consequences आपके 1st July 2023 से applicable होगे, यह एक छोटा सा minor सा amendment है, वो आपको ध्यान देना है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर last मैं यहाँ पर दे रखा है, देखिए, तो आपके जो negative consequences है, वो 1st July 2023 से applicable होगे, इसके अलावा आपके लिए कोई amendment नहीं है, कुछ भी नहीं है, जो मैंने आपको class में करा रखा है, जो मैंने आपको May 2023 के लिए कराया था, वो ही आपके लिए applicable है, तो आपको क्या करना है, जैसा मैंने आपको बता है, आपको religiously जो ये YouTube channel है, इस पर revision lecture है, ये revision lecture आपको follow करने है, जहाँ पर आपको super 30 करने है, खुद try करेंगे, अगर नहीं होते है, तो आप यहाँ से वीडियो देख सकते है, उसके बाद RTP, MTP, May 2023 का वीडियो में डाल रखा है, नवंबर का आप खुद try करिये, और खुद try करिये, तो ये रहा आपके पास में, strategy, क्या करना है, कैसे करना है, priority topic का list वगरा है, वो भी मैंने यहाँ पर दे रखा है, आप इसको देख सकते है, तो guys, आज गणे चतुर्ती है, और गणे चतुर्ती बहुत ही पावन प्रव पर्व होता है, मुंबई की अगर मैं बात करूँ तो महराष्टा की बात करतो, महराष्टा का सबसे बड़ा festival है, वो गणे चतुर्ती रहता है, तो इस पावन पर्व पे मैं आपको शुब कमना है देता हूं सबको, और उसके साथ में मैं यह आशा करता हूँ, कि आपका यह नवंबर वाला जो exam है, यह intermediate के लिए last exam हो, और आप सीता CA final में आपन लोगों से वापस मिले, तो CA final में मिलने वाले है, आपका मेरे को यह promise चाहिए, कि आप CA final में मिलने वाले है, फटा फट इंटर को इसी time में complete करिए, और final में मिले, positively रही है, और यह last के 40 days है, अपना जितना हो सकता है, उतना दे दीजिए, 100% दे दीजिए, बिकॉस यह जो 40 days आप अपने लिए, ऐसी जिंदिगी जी होगे, जो कोई नहीं चाहता ऐसी जिंदिगी जीना, बट मैं बता दू, मैं आपको यह बोल सकता हूँ, promise कर सकता हूँ, कि एक बार आप इंटर clear कर जाओगे, बड़ी-बड़ी कंपनियों में articleship करोगे, बड़ी ठीक है, so thanks a lot people, that's enough for today from my side, best wishes for your examination and rock it, I know that you can do it, और आप यह कर सकते, thanks a lot people.